अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? आज हम बनाएंगे बहुत ही low ingredient and low flame mango dessert की रेसिपी। इसे आप mango pudding भी कह सकते हैं। इस तेज़ गर्मी में गैस ना जलाना पड़े और रेसिपी तैयार हो जाए तो क्या कहने। फ्रेंड्स, ये रेसिपी हम बिना व्हिप क्रीम, बिना केक, बिना मिल्क पाउडर और बहुत ही आसानी से बनाएंगे। तो चलिए झटपट से बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें चाहिए पके हुए मीठे आम। कोशिश करें कि आप मीठे आम लें। इसे पहले हम धो लेंगे और अच्छी तरह से छील लेंगे। इसे हमें किसी भी शेप में रफली चॉप कर लेना है क्योंकि हमें इसे पीसना है। यहाँ हमने मैंगो पल्प जो लिया है वो लगभग 1 कप के बराबर है। अब हम एक मिक्सी जार में 1 कप दूध ऐड करेंगे जो कि एकदम ठंडा है। अब जो हमने आम काट के रखा था ना, अब उसे भी ऐड कर देंगे। नेक्स्ट हमें चाहिए आधा कप कंडेंस मिल्क, जिसमें से हम पूरा नहीं ऐड करेंगे, 2 बड़ा चम्मच बचा लेंगे। वैसे कंडेंस मिल्क बनाना बहुत ही आसान है, जिसकी रेसिपी हमारे चैनल पे आप देख सकते हैं। और अगर ना हो तो आप शक्कर का इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे कंडेंस मिल्क से टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाता है। और अगर आप चाहें तो इसे टेस्टी बनाने के लिए मिल्क पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। जब तक हम इसका इस्तेमाल अभी नहीं कर रहे हैं तब तक इसे हम फ्रीज़ में रखेंगे। नेक्स्ट ये हमने ले ली है दूध के ऊपर की मलाई, जो कि 1 कप है और एकदम ठंडी है। अब जो हमने कंडेंस मिल्क बचा के रखा था उसे ऐड करेंगे और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, लेकिन ओवर मिक्स नहीं करेंगे। इसकी जगह आप चाहें तो फ्रेश क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं, या अगर आपके पास व्हिप क्रीम है तो उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जब तक इसका इस्तेमाल हम नहीं कर रहे हैं तब तक इसे अभी हम फ्रीज़ में रखेंगे। नेक्स्ट ये हमने ले लिया है ब्रेड और इसकी साइड्स को हमने कट कर लिया है। और कोशिश करें कि आप फ्रेश ब्रेड लें, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अब हम एक ग्लास जार में इन्हें असेंबल करेंगे। अब हम सबसे पहले डालेंगे मैंगो मिल्क। इन्हें अच्छी तरह चारों तरफ फैला देंगे इस तरह से। अब इनके ऊपर हम ब्रेड अरेंज कर देंगे जितनी भी आए। अब इनके ऊपर दोबारा ऐड करेंगे मैंगो मिल्क। अच्छी तरह से हम इन्हें फैला देंगे। थोड़े से मैंगो चंक्स ऐड करेंगे जो कि खाने में बहुत अच्छे लगते हैं। आम के साथ नारियल का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है, तो थोड़ा सा हम नारियल का बुरादा ऐड करेंगे। और अगर आपको पसंद ना हो तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इसके ऊपर हम थोड़ी क्रीम ऐड करेंगे और ज़्यादा बचा के रख लेंगे जो ऊपर से ऐड करेंगे। अब हम सेम मेथड रिपीट करेंगे, ब्रेड लगाएंगे, मैंगो मिल्क ऐड करेंगे। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। अब लास्ट में जो बची हुई क्रीम है वो पूरी ऐड कर देंगे। अभी हम थोड़ा पिस्ता की कतरन ऐड कर देंगे। अब इन्हें हम अच्छी तरह से कवर करेंगे ताकि फ्रीज़ में दूसरी चीज़ों की इसमें स्मेल ना आए। और अगर आपके पास इसकी लिड है तो आप इसकी लिड लगा सकते हैं। अब इन्हें हम फ्रीज़ में रखेंगे 1.5 से 2 घंटे के लिए, या जब तक सेट नहीं हो जाता तब तक के लिए। 1 से 1.5 घंटे हो गए हैं।
अब ये एकदम ठंडे हो गए हैं। अब आप चाहें तो ऊपर से इसे गार्निश कर सकते हैं जैसे भी आपको पसंद हो। वैसे हमने इसे आम से और थोड़े से पिस्ते के कतरन के साथ गार्निश किया है। लास्ट में ड्राई रोज़ पेटल से गार्निश किया है, जो कि दिखने में बहुत अच्छे लगते हैं। हमारा Easy mango dessert बनकर रेडी हो गया है। अब इसे आप ठंडा ठंडा इसी तरह सर्व करें, सबको बहुत पसंद आएगा। तो आपने देखा इसे हमने कितने आसानी से बिना गैस जलाए बनाकर तैयार किया है और ये कितने कम इंग्रेडिएंट में बनकर तैयार हुआ है। इसे आप ट्राई कीजिएगा क्योंकि आम का सीज़न भी चल रहा है और सबको बहुत पसंद आएगा और बनाना भी बहुत आसान है। और मेरे कट करने से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना ज़्यादा सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है। ये देखिए, रेसिपी ट्राई कीजिएगा और अपने फैमिली एंड फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में मुझे भी बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। ऐसे ही आसान और मज़ेदार रेसिपीज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल पे बने रहें। वीडियो देखने का बेहद शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। मिलूंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।